हेलो एवर्यों नमस्कार स्रियाकाल असलाम अलेकों मैं हूँ प्याडी और मैं हूँ प्रतिक्षा आज हम इंजिनियर मुहम्मद अली मिर्जा जी के बयान के उपर विडियो करने वाले हैं हूँ इजला माइंड ब्लोइंग इंट्रोड़क्शन इंजिनियर मुहम्मद अली मिर्जा हमने हम बहुत दिनों के बाद विडियो कर रहे हैं क्योंकि हम बिमार थे तो बहुत रिक्वेस्ट आ रही थी इसलिए हम अब से रेगुलर विडियो डालेंगे हमारी विडियो कैसी लगते बता है और और इजनल चैनल की लिंक भी डिस्क्रिप्शन बाक्स में देखिए और सब्सक्राइब कीजिए उनकी बी चैनल को तो चलो यह विडियो रखते हैं कि हमारा यह जो दिल है रोजाना एक लाग दफ़ा धड़कता है दिल है एक लाग दफ़ा हार इनसान का दिल है और एक लाग दफ़ा धड़कने से दस हजार लीटर खून हमारी शर्यानों में ट्रैवल करता है रोजाना और हमारी शर्याने जो है वेंस जो है इनको अगर जोड़ा जाए तो एक लाग किलो मीटर बनती है धाई चकर पूरी जमीन के बन जाए हर इनसान की शर्यान अगर जोड़ी जाए उन सारी शर्यानों में जो खून ट्रैवल करता है दिल के जरीए क्या ये खुद बाखुद हो रहा है फिर इसके बाद इस चीज़ के पर गोर करें कि हमारे जो गुर्दे हैं रोजाना 25 दफ़ा डेलैसिस करते हैं एक डेलैसिस की कीमत मार्कीट में त क्लीफ काटनी पड़ती है ये हमारे गुर्दे खुद बाखुद चल रहे हैं क्या जमीन असमान की सारी मखलुकात मिलके जिस बंदे के गुर्दे फेल हो जाए वो गुर्दे चला सकती है ये कोशे होती हैं बैटरी लगाते हैं लेकिन वो कहते हैं कि दिल चल रहा है लेकि 23,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 30 ملک हो اور وہ 30 کے 30 ملک दरختों से पूर हो हर दरخت के 10,000 पते हो तो जितने पत्वों की तदाथ बनती है 30 इंगलेंड जैसे मुलक मुकमल दरختों से भरे वे वो सारे पत्वे गिने जाएं हर दरخت के 10,000 पत्वे हो तो यह 100,000,000,000,000 बनता है इतने खुलियों तक अक्सीजन रोजाना पहुंचती है जिसम के अंदर खुलियों मुझूद है और हर खुलिया एक परफेक्ट फैटरी है पावर जनरेशन प्लांट उसके अंदर लगाव है वो अपनी खुराग त्यार करता है हर खुलिया उस तक अक्सीजन पहुंचती है खुलियों का नजाम पहुंचता है यह सारे का सारे कंपलेक्स सिस्टम क्या खुद बाखुद हो रहा है जमीन और असमान की सारी मखलुकात मिल के यह काम नहीं कर सकती जिसके बारे में हमें वैम हो गए शायद यह खुद बाखुद हो रहा है फिर अपनी आँखों के उपर और करें हमारी आँखें रोजाना बाराँ हजार दफ़ा चिपकती हैं से बाराँ हजार दफ़ा अगर हम अपने ये हाथ को उल्टा करके एक दूसरे पर यू रगड़े ना तो मेरहला हमारी खाल उतर जाए इस से जज़ादा नाजुक चीज हमारी आँख है लेकिन इस आँख के दरमयान ऐसा लीकवड मुजूद है जो इस आँख को घिसने नहीं देता और तकलीफ नहीं होती वो लीकवड थोड़ा सा ज़्यादा हो जाए तो खामखा हमारे आंसू बहने शुरू हो जाए जैसे हमारे गले में भी थूप मुजूद है यह थोड़ा सा ज्यादा हो जाए तो राल टपकनी शुरू हो जाती है के लोगों आप देखते हैं बिमारी होती है एक ज्यादा मिकदार में हो जाए तो राल टपक जाए कम हो जाए तो हम बोलना सके हमारा गला कुश मुजूद है कि इतना कंप्लेक्स नजाम खुद बखुद हो रहा है अगर हम रोजाना बारा हजार दफ़ा ऐसे करें न आँखे खुद से तो ठक जाए लेकिन ये बिला इरादा ये सारी की सारी चीज़े किसी कंट्रोलिंग अथर्टी ने इसको टैनिस्ट डिटेल तक कंट्रोल किया है जो हमारे इस्तियार से बाहर खुद बखुद हमारी आँके चल रही है जब कोई खतरा सामने आता है अंधेरी चलती है ना चाहते हुए खुद वखुद हमारी आंके यो बंद हो जाती है फिर इसके पर पलकों के पर बाल है और ना सिर्फ ये बाल अपने नाखुनों पर गोर करे गोश्ट मेंसे नाखुन निकल रहे है यार गोश्ट के अंदर कुछ सा मटीरियल है लेकिन दात काटने नहीं पढ़ते है ये एक खास मिकदार पर जाकर रुख जाते है यार दातों कोई बाप है जो इनको कह रहा है कि इसके बाद तुमने नहीं बढ़ते है सर के बाल बढ़ते हैं लेकिन ये हमारे ये वाले बाल नहीं बढ़ते हैं इस सारी की सारी चीज़ें क्या खुद बाखुद हो रही है जो चीज़ें भाईयों करने से नहीं हो सकती इनसान अपनी चीज़ें खुद कंट्रॉल नहीं कर सकता तो खुद बाखुद वो कैसे हो रही है इस से बड़ी तो बेवकूफी और कोई चीज़ नहीं पिर सबसे मुश्किल जो इंस्ट्रूमेंट हमारे दमाग जो है हमारे दमाग के अदर दस अरब खुलिये हैं और जो दमाग के अंदर जो हमारे कॉनेक्शन्स हैं वो हंडर्ड ट्रिलियन है इक्वेलेंट टू डि कॉंटिटी आफ सेल्स इन हुमन बार्डी जो मैंने बता है तक इंगलेंट जैसे 30 मुलकों वो वाली एक्वेल दी वो सेम उतने कॉनेक्शन्स दमाग के अंदर है हमारे दमाग के अंदर एक मिनट के अंदर 10 लाक चेंड रियक्शन्स होते हैं जिनकी वज़ा से दमाग काम करता है एक कॉनेक्शन भी इन 100 ट्रिलियन कॉनेक्शन्स में से डिस्टर्ब हो जाए हमारे दमाग काम नहीं कर सकता है इतनी टैनिस्ट डिटेल तक दमाग को जो कंट्रोल किया है यह क्या दमाग खुद वखुद अपने आपको कंट्रोल कर रहा है जमीन और असमान की सारी मखलुकात मिल के एक बंदे का दमाग नहीं चला सकती अगर उसका दमाग खराब हो जाए जब कॉनेक्शन डिस्टर्ब हो जाए यह अक्सर लोगों को ऐसा मसला होता है क्यों कहते हैं जी खून आ गया इसको और यह दमाग जो है इसकी शर्यान फट की यह हो गया तो यह जो दस लाग पर मिनट रियक्शन्स हो रहे हैं इनकी विज़ा से हमारे पूरे जिसम का जो नजाम चल रहे हमारे सूमने की हिस हमारे चकने की हिस हमारी देखने की हिस बाकि सारे नफ्स का सिस्टम जाई दमाग कंट्रोल करता है इनी रेक्शन के दूँ फिर इनसान अपनी री प्रोड़क्शन पर वार करे कि इनसान पैदा किस्से हुए मनी के एक कत्रे से मनी के एक कत्रे के अंदर एक करोड बीस लाग स्पम्स मुजूद होते हैं हर मनी के कत्रे में इतनी ताक्त मजूद है कि 1,20 लाग इनसान उसमें से पैदा हो सकते हैं और उन 1,20 लाग स्पम्स में सिर्फ एक स्पम्स जो है वो गाइड होता है वो एक पूरी स्टॉरी है अगर मैं सनाओ उसकी लिए घंटों चाहिए और वो जाके जो मदर की ओवरी जो है उसको जाके फर्टाइल करता है और वहाँ प्रिगनेंसी ठहरती है और बच्चा बनना शुरू हो जाता है उस एक स्पर्म को कौन रास्ता दिखाता है और वो किस मुश्कल रास्तों से गुजर के वहाँ तक पहुचता है इनसान पागल हो जाता है अब नेशनल इग्राफिक पर ये वीडियो चलाई थी उन्होंने सारी चीज़ें दिखाई थी तो इनसान पागल हो जाता है उस चीज़ को देखिए तो ये जमीन और असमान की सारी मखलुकात मिलके क्या एक बच्चा बना सकती है पागल हैं सब के सब लोग परशान हो जाते है कि मनी के एक कत्रे से इतना बड़ा इनसान कैसे बन जाता है उस मनी के कत्रे में तो कोई ऐसी चीज़ नहीं है जिससे आंक कड़ेला बन जाए और उसके बीचे शीशा लग जाए उसमें तो कोई ऐसी चीज़ मुझूद नहीं कि ये बाल जैसा मडील निकल है फिर वो सारी की सारी चीज़े इतनी पर्फेक्ट हर्मनी में बन के बाहर आती हैं पूरे सिस्टम के तहर की कैसे हो रहा है जो काम जमीन और असमान की सारी मखलुकात मिल के नहीं कर सकती वो खुद बहुत कैसे हो सकता है इसलिए बियालो जी के जो चंद लाज फाइनल हुए हैं उन में से एक लाज ये भी फाइनल हो चुका है एक यूनिवरसल लाज बियालो जी का कि लिविंग सेल्स कैन नेवर बी प्रोड्यूस फ्राम नान लिविंग सोर्स जिन्दा जो खुलिये हैं जिन्दा चीज कभी भी मुर्दा चीज से नहीं बनाई जा सकती जिन्दा चीज जिन्दा चीज से ही बनेगी जिन्दगी में से ही जिन्दगी बन सकती है अब खुन दुनिया के सारे कैमिकल्स जोड लिये जाएं खुन नहीं बन सकता जिन्दा बंदे का होन ही उस दूसरे बंदे को लगता है क्यों? कि लिविंग सेल्स है तो ये बैलो जी का लाज है ये फाइनल हो चुका है अब तक जितनी मैंने डिसकेशन की ये वो तमाम डिसकेशन्स हैं जो आम इनसान इसमें से मजारिटी चीजें ऐसी है कि जो आम इनसान चाए आज का इनसान है चाए हजारत साल पहले का इनसान है वो इन सारी चीजें को अबजर्व करके एक सुपर कंट्रोलिंग अथारिटी तक पूँच सकता है और वो अथारिटी है अल्लाँ सो गाइज जे था विडियो मतलब अल्लाँ के बारे में इन्होंने बताया कि अल्लाँ ने जो कुछ भी इस काइनत में बनाया है सब उन्होंने डिटेल बताया कि हमारी आख से लेकर ब्रेन से लेकर मतलब आख के बारे में बताया उन्होंने कि उसमें एक लिक्विड रहता है है मतलब हमारे आखे एक दिन में 1212 से पलक जोपकती है और वह पर कुछ लिक्विड रहता है वह अगर ज्यादा हुआ तो आसों निकलते हैं वह उसी प्रमान में रहता है वह लिक्विड उसके बाद उन्हें बताया कि उसी प्रकार ठूक रहती है हमारे मुह में ज्यादा हो और रही तो लाल तपकते हैं और ब्रेन के बारे में बताया उसके बाद उन्हें एक human की reproduction होता है लेकिन हाँ बाल का भी वता है न हो मतलब क्या मुलते की यहां के बाल नहीं बढ़ते हैं आबरो के बाल उसके बाद है और भी बहुत मतलब आल्ला की जो quality नहीं कह सकते यह सब कुछ जो बनाए है यह सब अल्ला नहीं बनाया तो उनकी मतलब उन्हें बहुत जबरदस्त इंट्रोग दक्षन दिया है हुई जाला हमने बहुत सारे इनके वो चैनल के वीडियो कि आप देखिए और आज का भी वीडियो कमाल का था उस पहले पहले स्टार्टिंग में उन्हें बताया वो खून का भी कैसे हमारे शर बहुत जबरदस्त मतलब इनके वीडियो ऐसे साइंटिस्ट की तरह बताते हैं डॉक्टर की तरह बताते हैं पूरा डिटेल में नौलेज है इनका हम और भी इनके वीडियो देखेंगे सुनेंगे उस पर भी रियक्शन करेंगे और आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बता है तो सच में बहुत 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 उनका डिटेल में वीडियो किया है उसने नौलेज भी बहुत ज्यादा नौलेज दिया है तो सच में बहुत अच्छा वीडियो था मुझे तो बहुत अच्छा लगा आपको कैसे लगा एबी कमेंट करके बताए और वीडियो को ला बाटु सक्रत्रो का करा है।